अच्छा वही सब मैंने ये सुना है कि गलियात के जो जंगलात हैं यहाँ पे चीते और शेर की प्रेजेंस 100% होती है। तो मुझे ये बताएं, अगर इस वॉकिंग ट्रैक पर चलते हुए हमारे सामने शेर या चीता आ जाए तो फिर आप क्या करेंगे? अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, this is Naveed और मैं आज आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक नए व्लॉग के साथ। आज के इस व्लॉग में मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसे वॉकिंग ट्रैक के बारे में जो अपनी खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। आपने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार वॉकिंग ट्रैक्स पर वॉक की होगी, लेकिन आज मैं आपको लेके जा रहा हूँ DongaGali Pipeline Track पर, जो कि इंतहाई खूबसूरत pipeline track है और आपका ये सफ़र यादगार रहेगा। अभी हम इस वक्त मौजूद हैं Changl गली में। Changl गली गलियात की सबसे बुलंद गली है और इस वक्त बर्फ़बारी के बाद यहाँ पर बहुत खूबसूरत मनाज़र नज़र आ रहे होंगे आपको। यहाँ पे अभी हमने नाश्ता करना है और नाश्ता करने के बाद हमारा अगला जो स्टॉप है वो pipeline track है, तो आप हमारे साथ साथ रहिएगा।
सर नाश्ते में क्या बना हुआ है आज?
भाई आलू वाला पराठा है, चिकन पराठा है, सादा पराठा है, अंडा आमलेट है, फ्राई है, चने हैं, दाल माश है, तंदूरी चूचा है, पटाखा चिकन है।
व्यूअर्स, इस वक्त हम मौजूद हैं Changl गली में और Changl गली में ये एक फ़ौजी ढाबा होटल है। इस पे हम नाश्ता कर रहे हैं। नाश्ते में हम पराठा और उसके साथ आमलेट है और गर्मा गर्म किस्म की चाय एंजॉय कर रहे हैं।
Changla गली में नाश्ता करने के बाद हम बढ़े अपनी मंजिल डूंगा गली की जानिब। नाश्ते के बाद इरादा यही था कि डूंगा गली से पहले रास्ते में कहीं नहीं रुकना, लेकिन कूजा गली के करीब बंदर पॉइंट पे बंदरों को देख के दिल ने कहा थोड़ी देर बंदरों से मुलाकात ही हो जाए।
ये मेरे साथ आपको एक बंदर नज़र आ रहा होगा और इस स्पॉट पर बेशुमार बंदर हैं, इसको बंदर पॉइंट कहते हैं। यहाँ पे जो ये बंदर हैं ये गलियात का हुस्न है। यहाँ पर करीब मकामी आबादी नहीं है, लिहाजा इन बंदरों की जो बसर औकात है वो सियाहों की तरफ से दिए जाने वाली खाने पीने की अशिया पर है। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप जब भी यहाँ पर आएँ इन बंदरों के लिए कुछ ना कुछ साथ ज़रूर लेके आएँ और इनकी ज़ियाफ़त करना ना भूलें।
पहाड़ से आने वाले चश्मों को ज़ख़ीरा किया जाता था और अंग्रेज़ जो फ़ौजी उस दौर में इस ज़ख़ीरा शुदा पानी को pipeline track के ज़रिए अपनी फ़ौजी यूनिट है जहाँ पे उनकी डिप्लाई थी वहाँ पे पानी पहुँचाते थे। तो मैं अभी आपको वो टैंक दिखाने लगा हूँ जो वाटर टैंक है। मेरे पीछे ये देखें आप, तो ये वो वाटर टैंक है जो जहाँ से ये पानी ज़ख़ीरा किया जाता है और इसके ज़रिए pipeline track के थ्रू ये पानी वहाँ पे पूरे जो गलियात है वहाँ पे पहुँचाया जाता था। अभी इस वक्त इसकी कंडीशन ये हो चुकी है कि स्नोफॉल की वजह से ये पूरा स्नो प्रूफ हो चुका है।
वाटर टैंक से वापसी पर होटल स्नोलैंड मिलेगा। आपको 4 बंदों के लिए एक चिकन कढ़ाई काफ़ी होगी और I think 1000 रुपये में सौदा महंगा नहीं है। होटल स्नोलैंड के बिल्कुल सामने एक रास्ता pipeline track की जानिब जाता है। ट्रैक के आगाज़ पर मौजूद शॉप से आपको बर्फ़ में वॉकिंग ट्रैक पे आसानी से वॉक करने के लिए तमाम ज़रूरी अशिया मिल जाती हैं।
वॉकिंग ट्रैक पर आगाज़ में ही मुख्तलिफ बोर्ड्स दिखाई देंगे। AyubiaNationalPark में पाए जाने वाले दरख्तों और जानवरों से मुतालिक ये मालूमात अगर आप पढ़ लें तो ट्रैक पे सफ़र का लुत्फ़ मज़ीद दुबाला हो जाएगा। लेकिन एक अहम बात जो ट्रैक के बोर्ड्स पर नहीं दर्ज, लेकिन वो करना लाजमी है, वो है एंट्री टिकट लेना। तो एंट्री टिकट लेना मत भूलिएगा।
तो फ्रेंड्स फाइनली हम पहुंच चुके हैं DongaGali Pipeline Track पर, जो यहाँ से अयूबिया तक जाता है और इसकी जो मसाफत है वो तकरीबन 4 किलोमीटर पर मुश्तमिल है। और ये मैंने जैसा कि आपको पहले बताया था कि ये कुदरती हुस्न की दौलत से मालामाल एक ऐसा खूबसूरत एडवेंचर किस्म का वॉकिंग ट्रैक है। आइए चलें हमारे साथ, हम आपको दिखाते हैं इस वॉकिंग ट्रैक के दिलचस्प नज़ारे।
सफ़र के आगाज़ में ही AyubiaNationalPark के दिलकश कुदरती मनाजिर ने हमें अपने सहर में जकड़ लिया। पुरसुकून माहौल और हर सू कुदरत के दिल फरेब नज़ारे बता रहे थे कि pipeline track पे ये वॉक हमारी ज़िंदगी की यादगार चहलकदमी बनने जा रही है।
फ्रेंड्स, इस खूबसूरत किस्म के वॉकिंग ट्रैक पर मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे साथ दो खूबसूरत किस्म की शख्सियात मौजूद हैं, जिनमें हैं एक मोटू और एक पतलू। जी हाँ, मोटू पतलू की जोड़ी है मेरे साथ, और मोटू से मुराद है मेरी वहीद अहमद अब्बासी साहब, जो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, और पतलू से मुराद है जी शुएब अख्तर साहब। हाँ जी बिल्कुल, शुएब अख्तर, इस जवान का नाम वाकई में शुएब अख्तर है।
Hello friends, how are you?
Shoaib Akhtar अब साशे पैक में भी दस्तयाब हैं, पाकिस्तान के सुपरस्टार हैं माशाल्लाह से ये, और इन्होंने भी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है। तो आप अभी तक आप लोग जो है किस बात को सोच रहे हैं, आप लोग भी काइंडली कर ही दीजिए।
बिल्कुल फ्रेंड्स, Thanks.
thanks.
बर्फ़बारी के सीज़न में pipeline track पे सफ़र करते हुए ख़ुद को जिस कदर मुमकिन हो सके दाएं जानिब रखें, क्योंकि बाएं जानिब गहरी खाई है। ज़रा पाँव फिसला तो आप ख़ुद को AyubiaNationalPark की जंगली हयात का मेहमान पाएंगे, और जंगली हयात बिन बुलाए मेहमान को मनो सलवा समझकर खा जाती है।
अच्छा जी, ये एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मैं आपको डस्टबिन दिखा रहा हूँ। ये अंग्रेज़ दौर की डस्टबिन बनी हुई है और इसको कूड़ा क्रिकेट फेंकने के लिए यूज़ किया जाता था। आप देखें कि उस दौर की ये डस्टबिन बनाई हुई है और इस पर लिखा भी हुआ है, be habitual to live in a green and clean environment. तो हम सब लोगों को भी चाहिए कि जब यहाँ से गुजर रहे हों, इस पे ट्रैक पे वॉक कर रहे हों, तो गंदगी ना फैलाएं, क्योंकि green Pakistan, long live Pakistan.
अच्छा, पाइपलाइन पर जो आप अगर साइड पे देख रहे हो तो ये सेफ्टी लाइंस ही लगी हुई थी, लेकिन आजकल इन्होंने ये हटा दी हैं। उसकी वजह यह है कि बर्फ़बारी जब होती है तो वो ताकि बर्फ़ को एक रास्ता मिल जाए और वो नीचे की जानिब चली जाए, इसलिए ये सेफ्टी लाइंस हटा दी गई हैं। तो आप जब आएँ यहाँ पे तो केयर करें, ज़्यादा उस तरफ ना चलें क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा गहरी खाई है। और मैं अगर आपको दिखाऊँ तो ये इस तरह के कुछ बोर्ड्स वगैरह लगे हुए हैं और इस बोर्ड्स पे ये देखें, ये जितने भी ये यहाँ पे ये पाए जाते हैं, लाइक ये स्नैक है, चीते और शेर की प्रेजेंस 100% होती है।
ऐसा ही है।
तो मुझे ये बताएं, अगर इस वॉकिंग ट्रैक पर चलते हुए हमारे सामने शेर या चीता आ जाए तो फिर आप क्या करेंगे?
फिर मैंने क्या करना है, जो कुछ करेगा वो फिर शेर ही करेगा, मैंने क्या करना है।
अब्बासी साहब, ये लतीफ़ा हो गया पुराना, कोई नई बात करें,
नया सुन लें। अच्छा, एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मैं जा रहा था जंगलात के गलियात के जंगलात में से मैं गुजर रहा था, तो आगे से एक शेर आ गया, तो मैं शेर को देख के मैं लेट गया, मैंने अपना सांस रोक लिया।
हाँ,
शेर मेरे पास आया और उसने आके वो ना मुझे सूंघने लगा, आके वो मुझे सूंघने लगा, सूंघ के मेरे कान पे आके कहता है, यार, कहता है ये ड्रामे आप अपना रीछ के साथ लगाया करें, मैं शेर हूँ।
अच्छा, फिर हाँ, <laughs> आपको तो शेर ने भी उल्लू बना दिया। <laughs> चले
तो
वॉकिंग ट्रैक पे चलते हुए रास्ते में हमें मकामी दोस्त मंसूर अब्बासी और हाफिज़ हसान साहब मिले, जिनकी मालूमात और रहनुमाई की वजह से सफ़र का लुत्फ़ मज़ीद दुबाला हो गया।
मंसूर भाई, आज आप भी वॉकिंग ट्रैक पे वॉक कर रहे हैं?
जी, बस हम आपके लिए आए हैं।
अच्छा जी, thank you so much.
ये हमारे साथ आसान भाई हैं।
Friends, ये हमारे दोस्त हैं मंसूर अहमद अब्बासी साहब, यहाँ पे ही गलियात का एक गांव है, दरवाज़ा उनसे ही इनका ताल्लुक है। और ये आज हमें इस वॉकिंग ट्रैक और इर्द गिर्द जो खानसपुर अयूबिया के जितने इलाके हैं उनके बारे में ट्रैवल गाइड के तौर पे हमारे साथ जाएंगे।
अच्छा जी, यहाँ पे ये एक बोर्ड सा लगा हुआ है जिस पे हिस्ट्री ऑफ pipeline track लिखा हुआ है और इस पे इसकी मुख्तसर सी हिस्ट्री लिखी हुई है, जिसमें मैं आपको थोड़ा सा इन शॉर्टली बता देता हूँ कि ये जो pipeline track है ये 1892 से 19वीं सदी के स्टार्ट तक इसकी तकमील हो चुकी थी और ये इस जो पाया तकमील तक जो जिन लोगों ने ये काम पहुँचाया वो ब्रिटिश आर्मी थी। ठीक है, तो ब्रिटिश आर्मी ने बेसिकली ये pipeline track जो उनकी Murree में अपनी यूनिट्स वगैरह थी उनको पानी की दस्तयाबी के लिए ये pipeline track बिछाई थी।
वॉकिंग ट्रैक का जो सफ़र है वो हमारा 1 किलोमीटर हो चुका है और यहाँ से आगे 3 किलोमीटर का रास्ता अभी बाकी है। और अगर आप चलते हुए थक चुके हैं तो यहाँ पे आपको आराम करने के लिए ये छोटा सा स्पॉट बना हुआ है जहाँ पे आप थोड़ी देर के लिए आराम कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे एक टी स्टॉल भी है जहाँ से आप चाय कॉफ़ी वगैरह ले सकते हैं। तो इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं आप, खैरियत से हैं?
वालेकुम सलाम।
क्या क्या आपके पास होता है?
अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे पास चाय, कॉफ़ी और चॉकलेट, कश्मीरी चाय।
और चाय, कॉफ़ी और चॉकलेट कश्मीरी। चाय का कप कितने का, कॉफ़ी का कितने का और कश्मीरी चॉकलेट का कितने का?
चाय जो है मिक्स की है वो 100 की है, कॉफ़ी 150 की है और ग्रीन टी 50 की, हॉट चॉकलेट भी 150।
150 की। तो आपको रेट्स का आइडिया हो गया होगा। आप जब भी आएँ इस भाई से यहाँ पे चाय कॉफ़ी वगैरह पी सकते हैं। इससे जो सफ़र का लुत्फ़ है वो दोबाला हो जाता है। अच्छा भाई साहब, मुझे ये बताएं आप,
जी जी
शेर अगर वाकई सच में आपके सामने आ जाए और वो आपसे पूछे कि भाई तुम्हें मैं खाने से पहले तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश पूछता हूँ, तो तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश क्या है, तो आप क्या कहेंगे?
जी जी, मैं यही कहूँगा, मैं फिर शेर से यही कहूँगा कि यार प्लीज़ खा तो रहे हो, लेकिन खाने से पहले ना हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दो उसको।
<laughs> वो आपका सब्सक्राइब पहले करेगा, यूट्यूब चैनल बाद में करेगा।
वो करे ना करे, लेकिन ये जो बंदा, ये शेर जवान जो ये व्लॉग देख रहे हैं ना, मुझे यकीन है ये लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करेगा।
चलें जी, प्लीज़ भाई साहब की रिक्वेस्ट पे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।
इस ट्रैक पे वॉक करने का मज़ा एक तरफ, लेकिन इस बर्फ़ पे स्लाइडिंग का जो मज़ा आता है वो लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। बर्फ़बारी के बायस गिरे एक दरख्त ने एहतजाजन रास्ते के दरमियान धरना दे रखा था, लेकिन मंजिल पे पहुंचने का अज़्म हो तो इंसान रास्ता बना ही लेता है।
वॉकिंग ट्रैक पे दिलचस्प किस्म की चीज़ें भी हैं, जैसा कि आपको दरख्त नज़र आ रहा होगा, ये बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी की वजह से ये दरख्त जो हैं वो टूट के गिरते हैं, तो इसकी वजह से रास्ता भी ब्लॉक हो जाता है। तो फिर आपको भाई जैसी महारत चाहिए यहाँ से नीचे से आगे आ जाने। जैसे जैसे हम आगे जा रहे हैं, तकरीबन 2 से 2.5 किलोमीटर हमने ट्रैक को तय कर लिया है, तो वैसे वैसे ये बर्फ़ जो है वो ज़्यादा होती जा रही है। तो आइए देखते हैं आगे और क्या सीन है, क्या मनाज़िर है। भाई आपका 3 किलोमीटर का रास्ता तय कर चुका है। ये साइन बोर्ड बता रहा है कि अभी 1 किलोमीटर हमने आगे और चलना है। एक दफ़ा फिर दोबारा इन्होंने वही जो हिस्ट्री मैंने आपको पहले एक्सप्लेन की थी दोबारा बताई हुई है इस pipeline track के बारे में। और थकावट के बाद यहाँ पे बैठ के आराम किया जा सकता है। और यहाँ पे इन्होंने लश किस्म का इंतज़ाम किया हुआ है लकड़ी की आग का। चाय वगैरह पीनी हो तो साथ स्टॉल भी है, आप चाय भी पी सकते हैं। सर्दी का मौसम हो और आपको पकौड़े नज़र आ जाएं और वो आप ना खाएं, ऐसा हो नहीं सकता। एटलीस्ट मैं ऐसा नहीं करता क्योंकि मुझे पकौड़े बहुत ज़्यादा पसंद हैं। तो ये यहाँ पे एक स्टॉल है और इनके पास पकौड़े मौजूद हैं। गर्म है जी पकौड़े?
जी जी, पकौड़े गर्म है सर।
किस तरह प्लेट है ये?
ये 100 की प्लेट है, चाय भी है, कॉफ़ी भी है, उसके अलावा कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह भी है।
चलें ठीक हो गया। तो ऐसा करें आप हमारे लिए गर्मा गर्म पकौड़े बनाएं और आप इंतज़ार करें जी, पकौड़े खाने के बाद आगे बताते हैं।
गर्मा गर्म पकौड़े खाने के बाद हम मंजिल की जानिब रवां दवां हुए। ये सच में आम वॉकिंग ट्रैक से मुख्तलिफ साबित हुआ। आम ट्रैक में इंसान जितना ट्रैक के इख्तिताम की जानिब जाता है उतना ही खुश होता है कि रास्ता ख़त्म हो रहा है, लेकिन इस वॉकिंग ट्रैक पे फासला जितना कम होता है उतनी अफसुर्दगी होती है। काश ये रास्ता मज़ीद तवील हो जाए, हम नेचर को मज़ीद इंजॉय कर सकें।
अच्छा जी मंसूर भाई, मुझे ये बताएं कि यहाँ पे जंगली हयात के बारे में क्या कहा जाता है, कौन कौन सी ऐसी जंगली हयात है जो यहाँ पे पाई जाती है?
यहाँ पे परिंदे तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन लेपर्ड्स वगैरह जो हैं वो पाए जाते हैं।
अच्छा, लेपर्ड्स भी होते हैं। तो क्या कभी उन्होंने किसी यानी कि इंसानी जान को भी नुकसान पहुँचाया है या?
जी जी। यहाँ ट्रैक के जितनी भी हदूद है उस पर तो इधर गार्ड्स वगैरह हैं महकमा जंगलात की तरफ से और वाइल्ड लाइफ की तरफ से।
अच्छा अच्छा
जब यहाँ पे बर्फ़बारी ज़्यादा होती है तो वो नीचे आबादी का रुख करते हैं और वहाँ पे जानवरों वगैरह का नुकसान करते हैं, लेकिन कोई बड़ा हादसा अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक नहीं हुआ।
अच्छा, जाने शुक्र है। ये मुझे बताएं कि आपने आबादी की बात की, तो क्या आबादी भी है इस वॉकिंग ट्रैक के गिर्द? कितने दूर है?
नहीं, नेशनल पार्क की हदूद में कहीं भी आबादी नहीं है, क्योंकि जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर होता है तो फिर ये कुदरती माहौल नहीं रहता है।
अच्छा
इस वजह से नेशनल पार्क की हदूद में ये सारी चीज़ें पाबंदी है, सख्ती से पाबंदी है।
अच्छा अच्छा, यानी आबादी यहाँ पे करीब नहीं है।
नहीं।
अच्छा जी, ये एक ब्रिज बना हुआ है और इसको मुकामी जो ज़ुबान में इसको ये कहा जाता है कि ये नक्शे वाला पुल है। और ये देखें आप साथ ये एक आबशार है जो इस वक्त बर्फ़बारी की वजह से ये बिल्कुल जम गई है, और अदरवाइज़ फिर भी आपको एक मंज़र नज़र आ रहा होगा जैसे कि ये पानी का वाटरफॉल है। बाकी ये जो ब्रिज है ये भी ब्रिटिश दौर का बना हुआ है। यहाँ से वो अपनी आर्मी, उनकी जो आर्मी है वो यहाँ से गुजरा करती थी। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, ये देखें ये कुछ नक्शे वगैरह बने हुए हैं इस पुल के साथ, तो I think इसी वजह से इसको नक्शे वाला पुल कहा जाता है। लेकिन ये मुझे नहीं समझ आ रही है कौन सी ज़ुबान लिखी हुई है। वहीद अहमद अब्बासी साहब चूँकि गलियात से ताल्लुक़ है, तो वहीद साहब ये कौन सी ज़ुबान में लिखा हुआ है, ये क्या नक्शे पे क्या लिखा हुआ है?
ये कदीम पत्थर की ज़ुबान है, तो इसमें एक तहरीर लिखी हुई है, मैं देखता हूँ। मेरे ख्याल में इसमें यह लिखा हुआ है कि आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें और हमारे बेल आइकॉन को प्रेस करते हैं।
<laughs> वहीद साहब क्या कर रहे हैं आप लोगों को किस रास्ते की तरफ लेके जा रहे हैं?
ये मजाक स्टार्ट किसने किया था? क्या मैं कोई कायम अली शाह साहब का क्लास फेलो हूँ जो मुझे पता हो इतनी कदीम ज़ुबान में क्या लिखा हुआ है? स्टार्ट
अच्छा जी, चलें, ये ब्रिटिश दौर का पुल है और इस पे उसी दौर में कुछ तख्लीकात की गई हैं। आपको ये दिखाऊं मैं, वो भी देखें, ये नक्शे से बने हुए। अगर आपका यहाँ पे गुजर हो तो ये ज़रूर देखिएगा, बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की ये नक्शे हैं।
ये कौमी विरसा स्क्रैच नहीं करना।
इन नक्शों के मुतालिक कहा जाता है कि यह कदीम पत्थर की ज़ुबान है और ये 3000 साल पुरानी तहरीर बुद्धिस्ट के ज़माना में लिखी गई। सो यह कदीम विरसा है, इन पे स्क्रैच करने या कुछ लिखने से इज्तनाब किया जाए।
अच्छा जी, ये मेरे साथ दो पुलिस फोर्सेस के जवान हैं और ये इस वॉकिंग ट्रैक पर सिक्योरिटी के लिए इनकी सिक्योरिटी की ड्यूटी पर मामूर हैं। तो इन जवानों से हम भी मिले हैं, इन्होंने हमें बताया कि 4 बजे तक टाइमिंग है, 4 बजे तक आप ये अपना ट्रैक कंप्लीट कर लें, उसके बाद ट्रैक को बंद कर दिया जाएगा। और सेकेंडली मैं अपने इन जवानों को सैल्यूट पेश करना चाहता हूँ कि इस मौसम में और हम लोगों की हिफाजत के लिए ये ड्यूटी यहाँ पे सर अंजाम दे रहे हैं।
मंसूर भाई से मिलने वाली मालूमात के मुताबिक ये एक महफूज और फैमिली ट्रैक है। मौसम सरमा में शदीद बर्फ़बारी और स्नो स्लाइडिंग की वजह से ये कुछ अरसा के लिए आर्जी तौर पर बंद हो जाता है, जिसे जितनी जल्दी मुमकिन हो सके बहाल कर दिया जाता है। आप यहाँ फैमिली के साथ आ सकते हैं। जंगल में से दरिंदों की आवाज़ें आती रहती हैं, लेकिन आज तक ऐसा कोई वाक़या रिपोर्ट नहीं हुआ कि ट्रैक पे टूरिस्ट का सामना किसी दरिंदे से हुआ हो।
पर ये butterflies of Ayubia national park का बोर्ड लगा हुआ है और जितने भी अकसाम की बटरफ्लाइज इस AyubiaNationalPark में मौजूद हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है और ये बड़ी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है। आप यहाँ पे आएँ तो इसको ज़रूर पढ़िएगा। अच्छा शोएब, आप यहाँ पर आ चुके हो समर सीज़न में भी एक दफ़ा, तो मुझे ये बताओ कि समर सीज़न में इसकी कैसी लुक थी?
बिल्कुल, मैं यहाँ पे पहले आ चुका हूँ समर में, तो अभी तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी आप देख रहे हैं हर तरफ। उस तरह का सब्ज़ा नहीं है जिस तरह का सब्ज़ा यहाँ पे समर के सीज़न में होता है, क्योंकि समर के सीज़न में जब आप यहाँ पे आते हैं तो दरख्तों के साथ आपको सब्ज़ा ही सब्ज़ा नज़र आ रहा होता है और उसमें बड़ा अच्छा व्यू आता है यहाँ पर।
अच्छा, ज़बरदस्त। फाइनली जी हमने ये 4 किलोमीटर का पाइपलाइन ट्रैक मुकम्मल कर लिया है। बहुत अच्छा ट्रैक है, कुदरती हुस्न की दौलत से माला माल है। यहाँ पे बहुत से जंगली हयात भी हैं और परिंदे वगैरह भी पाए जाते हैं जो इसके कुदरती हुस्न में इजाफ़ा करते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप अपनी फैमिलीज़ के साथ ज़रूर आएँ और गर्मियों में इसका जो हुस्न है वो मज़ीद दोबाला हो जाता है और क्योंकि ग्रीनरी की वजह से यहाँ पे काफ़ी अच्छे नज़ारे आपको देखने को मिल सकते हैं। और अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे ये साइन बोर्ड्स नज़र आ रहे हैं जिस पे लिखा हुआ है पेट्स कुकिंग और गन्स आर्म्स फीडिंग एनिमल्स, ये इस तरह की चीज़ें यहाँ पे not allowed हैं, तो वो आप यहाँ पे नहीं कर सकते। ठीक है, यहाँ से आगे आपको इसके इख्तिताम पर दो रास्ते जा रहे हैं, एक रास्ता ऊपर अयूबिया चेयर लिफ्ट की तरफ जाता है, तो अगर आप उस तरफ जाना चाहें तो उधर भी जा सकते हैं, और एक रास्ता जो है मोटू टनल की तरफ भी जाता है, उधर भी आप जा सकते हैं। तो आज तक जो हमारा ये सफ़र था पाइपलाइन ट्रैक का वो यहाँ पे इख्तिताम पज़ीर हुआ। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।